Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डूगोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। ये प्लेट की हेल्प से मैंने बनाई हुई है, बहुत ही इजीली आप बना सकते हैं। एकदम गोल सा आपका सर्कल आ जाएगा, आपको डायमीटर वगैरह कट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये चोली आएगी, चोली को यहाँ पीछे ले जाएंगे और ये देखिए डोरी को हम इस तरह से क्रॉस करेंगे दोनों साइड और बांध लेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डोरी मैंने थोड़ी सी छोटी कर दी है, इसी वजह से ये थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है। थोड़ी सी और लंबी रहेगी तो आप क्रॉस करके इजीली बांध पाएंगे इसे। वैसे भी देखिए ये हमारी बंध गई, ये देखिए ये इस तरह से ये मैंने बांध दिया। पूरी हमारी सर्कल में ड्रेस आएगी। ये देखिए जब आप सिंहासन पे बैठाएंगे तो इस तरह से हो जाएगी खड़ी पीछे से, क्योंकि हमने इसमें कोई भी बकरम वगैरह नहीं लगाया। आप देखिए पीछे से मेरा हाथ तक दिख रहा है, इतनी हल्की मैंने ड्रेस बनाई है। तो देख के आपको हैवी लुक देगी काफ़ी, बट है ये बहुत ही हल्की सी। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो पाँच नंबर के कान्हा को मैंने पहनाई है, बट ये छः नंबर को भी आप पहना सकते हैं। तो चलें वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। बहुत ही खूबसूरत लग रही है गाइस, इजीली बनाइए और पहनाइए अपने कान्हा जी को। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये फैब्रिक लिया है। अगर मैं आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई दिखाऊं, सिर्फ अस्तर की पहले दिखाती हूँ। तो देखिए ये इधर से हमारा साढ़े आठ इंच से थोड़ा सा अधिक है और इधर से भी हमारा साढ़े आठ इंच से थोड़ा सा अधिक है। थोड़ा सा अधिक क्या, हमारा आठ दशमलव सात पाँच इंच है, मीन्स साढ़े आठ इंच और नौ इंच के बीच में जितना आता है उतना। दोनों साइड से हमने सेम मेजरमेंट ली हुई है। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये इस तरह का सीक्वेंस वर्क का फैब्रिक लिया हुआ है वाइट कलर का। इसके ऊपर हमने अस्तर को रख के यहाँ एक पिन कर लेना है। अस्तर से अगर आप मेरा मेन फैब्रिक देखेंगे तो चारों साइड से एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ही है। आपको भी इसी तरह से करना है। अब आप कोई भी इस तरह से लीजिए, ये देखिए जो आपके अस्तर पे देखिए चारों साइड से थोड़ी थोड़ी सी छोटी रहे, प्लेट थाली कुछ भी आप ले सकते हैं सर्कल में। इस पे हम इस तरह से ऐसे मार्क कर देंगे। ये देखिए चौक की हेल्प से सबसे इजी तक तरीका है ये डायमीटर कट करने का। अगर आप बिगनर हैं तो आप यही तरीका अपनाइए, आप आसानी से अपने कान्हा जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बना सकते हैं। ये हमने मार्क कर लिया। अब मार्क करने के बाद देखिए एक सर्कल हमारा आ गया है। हम क्या करेंगे, इसी सर्कल पे सिलाई लगाएंगे। चलिए लगाती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, सिलाई से थोड़ा सा थोड़ा सा देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक रखते हुए बाकी का कट कर लेंगे। आपको बहुत इजी तरीका बता रही हूँ गाइस, बहुत आसानी से आप इससे बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको बनाने में और बहुत ही खूबसूरत सी आपकी पोशाक बन के रेडी होगी जाएगी। ये देखिए अगर आप बिगनर हैं तो भी आप इसे ट्राई करिए, इजीली बना लेंगे। इतना आसान तरीका मैं आपको आज बता रही हूँ बनाने का।
ये देखिए, ये इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा है फैब्रिक वो मैंने कट किया। कहीं से भी हमारी सिलाई नहीं कट होनी चाहिए और ना ही एकदम सिलाई के पास से। ये देखें, ये हमारा कट हो गया है। अब हम यहाँ से अपनी ये पिन जो है वो निकाल देंगे और निकालने के बाद इसे आप कहीं से भी ऐसे रैंडम इस तरह से मोड़ लीजिए। ये देखें, इस तरह से मैंने मोड़ा। मोड़ने के बाद हम एक बार और मोड़ेंगे। दो बार मोड़ दिया। दो बार मोड़ने के बाद एकदम छोटा सा सर्कल हम कट करेंगे, बहुत बड़ा नहीं कट करना है। ये देखिए, इस तरह से एकदम छोटा सा मैंने कट किया है। बस समझ लीजिए यहाँ एक होल हमारा बन गया है। अब हम देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई लगाते हुए आएँगे और जितना भी बड़ा अब आपको यहाँ पे अपना सर्कल रखना हो, इस तरह से आप ऐसे इसी होल को लेते हुए एक मार्क कर लीजिए। ये देखिए, ये इतना बड़ा मैं यहाँ पे सर्कल बनाऊँगी। तो मैं क्या करूँगी, यहाँ से देखिए एक सीधी सिलाई लगाते आएँगे, इस पे लगाएँगे और फिर यहाँ से ऐसे उतर जाएँगे। चलिए लगाती हूँ तो आपको समझ में आएगा। एक यहाँ पे एक स्ट्रेट मार्क लगा लेते हैं। ये देखिए, एक सिलाई इस बगल से आ जाएगी और दूसरी इस बगल से। चलिए लगा लेते हैं। ये देखिए, ये हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसे कट कर लेना है। ये देखिए, ये हमने कट कर दिया। कट करने के बाद यहाँ सर्कल में भी आपके पास जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा हमें नहीं चाहिए। ये देखिए, इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। ये ऐसे करके, ये इस तरह से, ये देखिए, यहाँ पे हमने कट कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, हमें थोड़ा सा, ये देखिए, यहाँ पे सिलाई को खोलना है। कहीं से भी आप थोड़ी दूर अपनी सिलाई को खोल दीजिए। सर्कल पे नीचे की साइड से थोड़ी दूर हम अपनी सिलाई को खोलेंगे। अगर आपको आसान तरीके से सिलना है तो आपको ये तरीका अपनाना ही पड़ेगा। ये देखें, इस तरह से कट करूँगी। कट करने के बाद ये हमारी सिलाई जो है यहाँ से खुल गई है। अब हम इसे यहीं से पूरा पलट लेंगे। ये देखें, ये पूरा हमारा यहीं से देखिए मैंने उंगली डाल के ये वाली कोनाई पकड़ के निकाल दी और यहीं से हम उंगली डाल के अपनी ये दूसरी वाली भी कोनाई जो है वो पकड़ के निकाल देंगे। ये इस तरह से बहुत इजीली हो जाएगा गाइस, बहुत ही इजीली। आपके सामने ही देखिए कर रही हूँ, पूरा हमारा पलट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखें, ये इस तरह से हमारा ये निकल गया पूरा। अब ये जितनी दूरी अभी हमारी खुली हुई है उसे हम स्टिच करेंगे। अभी हमने जो सिलाई खोली है वो ऊपर से हम सिलेंगे। ये इस तरह से इसे आप पूरा बराबर करेंगे तो जिस शेप का आपने इसे सिला है वही शेप में ये हम हमारा आ जाएगा। और इधर वाला भी देखिए, ये ऐसे अंदर करके और ऊपर से इसे हमें ऐसे करके सिल देना है। तो चलिए मैं इसे सिल लेती हूँ।
ये देखिए हमारा हो गया है, अब इसे हम साइड करते हैं। और मैंने यहाँ पे देखिए ढाई इंच चौड़ाई और पैंतालीस इंच लंबाई का ये नेट का पीस लिया है। इसे मैंने डबल करके प्रेस कर दिया है। अब इसकी ये जो साइड है इधर से हम खुली हुई साइड से इस तरह से प्लेट बनाएँगे। बहुत ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर चढ़ानी नहीं है, बस थोड़ा सा पास रहे कि बीच का गैप ना दिखे। बस इसी तरह से यहाँ पे प्लेट बनानी है। चलिए बनाती हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ एक पट्टी से तो प्लेट बना ली है, बट इतना हमारे लिए इनफ नहीं होगा। तो दूसरी पट्टी से पट्टी से प्लेट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए इसी पे हम बनाएँगे। तो यहाँ से इसे आप ऐसे मोड़िए, मोड़ने के बाद इसके ऊपर रखिए और इस तरह से सिल दीजिए। ये देखिए देख के बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि आपने यहाँ पे दो पट्टियाँ ज्वाइंट की हुई है। ये थोड़ा सा ऊपर नीचे इसे मैं सेट कर लेती हूँ, नहीं तो वो अनइवन सा लगेगा। ये देखिए इसे मैंने सिल दिया। अब सिलने के बाद फिर से उसी तरह से यहाँ पे प्लेट बनाती चली जाऊंगी। तो चलिए मैं यहाँ पे लंबी सी प्लेट बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने पैंतालीस पैंतालीस इंच लंबाई का तीन पीस से यहाँ पे ये प्लेट तैयार की है। तो चलें सिलते हैं हम। अब देखिए हमें क्या करना है, ये प्लेट जो है वो यहाँ पे हम इस तरह से ऐसे रखेंगे इसके नीचे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए अब मैं इस पर सिलाई लगा लेती हूँ, पूरे राउंड पे हम लगाएंगे। ये देखिए ये हमने सिल दिया है। अब मैंने यहाँ पे ये लेस ली हुई है वाइट कलर की, इसे हम यहाँ से देखें इस तरह से ऐसे लगाएंगे। पूरे राउंड पे हमें लगाना है, यहाँ से पूरा यहाँ तक। तो चलिए लगा लेती हूँ। ये देखिए ये हो गया, बस इस पे हमें डोरी लगाना बाकी है। अभी हम लगाएंगे डोरी भी। ये देखिए इतना ये जो पीस है मेरा बच गया है। अगर इसकी लंबाई मैं आपको बताऊं तो आप लंबाई देख लीजिए, इसे हम चोली में यूज़ कर लेंगे। ये देखिए साढ़े चार इंच है लंबाई, बट आप साढ़े पाँच इंच चोली के लिए रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। मैं देखिए इसमें से लेस ही थोड़ी सी बड़ी कर लूँगी जिससे मुझे बाद में प्रॉब्लम ना हो। ये इस तरह से यहाँ पे रख के हम इसे सिल देंगे तो यहाँ पे लेस भी हमारी आएगी थोड़ी। तो चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने इसे रेडी कर दिया, इस पे लेस को मैंने थोड़ा सा लंबा करके लगा दिया है। अब इसका ये हिस्सा हम देखें यहाँ पे इस तरह से रख के सिलेंगे। यहाँ पे ये देखिए जहाँ से कट है उसे थोड़ा सा आगे सिलना है। और हमने ये देखिए डोरी ली है, यहाँ पे रख के डोरी पे से ही सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो चलिए सिल देती हूँ। हमारी डोरी भी यहाँ पे अटैच हो जाएगी और हमारी साथ ही साथ चोली भी अटैच हो जाएगी। एकदम सिंपल और आसान तरीके की ड्रेस मैंने आपको बनाना बताया हुआ है। ये देखिए ये इस तरह से रख के सिलूँगी। जब भी सिलाई लगाइए तो सिलाई को अपने लॉक ज़रूर करिए। तो चलिए सिल देते हैं। ये देखिए हमारी ड्रेस जो है वो रेडी हो गई है। अब चलिए कान्हा जी को पहना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये छः नंबर के काना सॉरी पाँच नंबर के काना को पहना दी है बट छः नंबर को भी आ जा रही है। आपको पता ही है कि मेरे पास सभी साइज़ के कान्हा जी लोग हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। और पीछे से यहाँ से देखिए, ये मैंने थोड़ी दूर सिल दिया है, जिससे यहाँ पे हमारा ज्वाइंट रहे। तो ईजिली जब आप सिंहासन पे बैठाएँगे कान्हा जी के तो पीछे से ऐसे खड़ी हो जाएगी और आगे से भी देख के फिनिशिंग लगेगी, पीछे से भी। पूरी प्रॉपर हमारी एकदम गोल सी ड्रेस आई है। पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप करी है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। ये देखिए, ये कंधे पे से कितनी अच्छी सी आ रही है। तो I hope guys आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप इसे देखें, इस तरह से भी पहना सकते हैं। ये ऐसे करके पीछे एक पिन लगा दीजिए और फिर अगर आपके मंदिर में बहुत ज़्यादा जगह नहीं है तो इस तरह से ऐसे पहना दीजिए। ये देखें कितनी सुंदर लग रही है। इनका जो ये एक साइड का शोल्डर है पूरा खुल के आएगा जब आप इस तरह से पहना देंगे तो। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।